दोस्तों सी you C twenty twenty one के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं एंड जिन स्टूडेंट्स का जो है अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है, उन सभी के लिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट एंड अर्जेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के लेकर के आया हूँ। यहाँ पे जो है ये information Central University of South Bihar की तरफ से आई हुई है एंड क्या इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में जो है इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो गाइज आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को प्लीज एंड तक देखना एंड उससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना, बिकॉज आप सभी के लिए मैं इस तरह की अपडेट जो है ऑलवेज इस चैनल पर लेकर के आते रहता हूँ। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो guys Central University of South Bihar ने जो है यहाँ पे फोर्थ यहाँ पे यहाँ पे फोर्थ कट ऑफ लिस्ट के लिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी हुई है। फोर्थ कट ऑफ लिस्ट के लिए जो है इन्होंने फिर से जो है अपने पोर्टल को ओपन कर दिया है, जिसमें जो है आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन की डेट बता दूं, रजिस्ट्रेशन के लिए जो है आपको सिक्स ऑफ दिसंबर से लेकर के जो है ट्वेल्व ऑफ दिसंबर तक के लिए जो है आपको डेट दी गई है। तो जो भी एस्पिरेंट चाहते हो Central University of South Bihar के लिए जो है फोर्थ counselling में हिस्सा लेना, तो आप जाकर के जो है सिक्स ऑफ दिसंबर से लेकर के ट्वेल्व ऑफ दिसंबर तक जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। एंड रजिस्ट्रेशन के लिए जो है आप यहाँ पे फी चेक कर लो। फी आपको लगेगी जनरल यहाँ पे ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के लिए जो है आपको यहाँ पे लगेगा five hundred rupees and two hundred rupees लगेगा आपको एसटी एंड एससी कैंडिडेट्स के लिए। एंड यहाँ पे जो है एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि जो एस्पिरेंट्स पहले से रजिस्ट्रेशन कर चुके हो या फिर जो है पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किए हो, दोनों ही कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पे फोर्थ counselling के लिए जो है आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना है। एंड यहाँ पे नोटिफिकेशन जो है आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के भी जो है चेक कर सकते हो, जिसमें जो है आप ये चीजों को जो है देख सकते हो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि फोर्थ मेरिट लिस्ट जो है आपको यहाँ पे counselling के बाद में जो है आपको सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को जो है रिलीज की जाएगी। तो जो भी एस्पिरेंट्स यहाँ पे लिस्ट का भी वेट करना चाहते हो तो यहाँ पे counselling में आप हिस्सा ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आप सभी को मैं यहाँ बताते चलूं कि यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स है आप सबसे पहले जो है वेबसाइट में जो है जो आपको फोर्थ कट ऑफ लिस्ट के लिए जो है यहाँ पे एक पीडीएफ आई हुई है, वहां पे जाकर के चेक कर लो सबसे पहले कि किन कोर्सेज के लिए जो है एडमिशन क्लोज हो चुकी है एंड किन कोर्सेज में जो है अभी तक सीट जो है वैकेंट है। इसके बारे में जो है Central University of South Bihar ने जो है यहाँ पे जानकारी दे रखी है। तो आप जाकर के वेबसाइट में चेक करो उस पीडीएफ को, किस सब्जेक्ट में सीट बची हुई है एंड किस कैटेगरी में सीट बची हुई है वो भी आप चेक कर लो, ताकि आप जो है जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी कैटेगरी के लिए वहां पे सीट बची हुई है या फिर नहीं है वो भी आप चेक कर लो, ताकि जो है आप आराम से रजिस्ट्रेशन कर सको। एंड यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात, जो रजिस्ट्रेशन की जो फी है वो नॉन रिफंडेबल है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे नेक्स्ट आपका अपडेट है कि इन्होंने जो है अपने वेबसाइट पे जो है ओके अपने वेबसाइट पे यहाँ पे जो पीडीएफ आई हुई है उसमें जो है फी स्ट्रक्चर भी प्रोवाइडेड है, तो बाकी सारी चीजें आप चेक कर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के लेकर लेकर के आया था। तो लास्ट यहाँ पे मौका है एडमिशन का, तो गाइज आप जाकर के रजिस्ट्रेशन कर लो। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट के अपडेट एंड वीडियो साथ में नेक्स्ट की वीडियो से, तब तक के लिए थैंक्स।